हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का bpsc Wallah में। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आपको CAA, है ना, हुआ लागू, क्या फ़ायदे नुकसान, क्यों इसका विरोध किया जा रहा है, दो, 2019 में आपको ये जब पास हुआ तो अभी क्यों हुआ, जितने सारे आपके प्रश्न हैं, किसको नागरिकता मिल सकती है किसको नहीं मिल सकती है, है ना, तो सभी चीज़ों पे आइए बात करते हैं। आपके एग्जाम के आप पर्पज से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको ये टॉपिक रहा है, चाहे वो पीटी हो या मेंस हो। अगर हम लोग बात करें तो ये काफ़ी न्यूज़ में चला है, जैसे 11 मार्च, 12 मार्च या एवरी डे, है ना, सीधा कि CAA लागू होने पर हिंदू शरणार्थियों ने मनाया जश्न, यूपी समेत कई राज्यों में पुलिस अलर्ट। अलर्ट होने का मतलब है कि विरोध प्रदर्शन के कारण भी आपको यहाँ पर चीज़ों किया गया था। इसके बाद <clears throat> कई सारे न्यूज़पेपर ने आपको यहाँ पर किया है, पूरा ये दैनिक जागरण का आपको यहाँ है, सिख, हिंदू सिख शरणार्थियों को मिलेगी भारत की नागरिकता, कई सारे आपको यहाँ पर जो पॉलिटिशियन हैं अपना अपना इन्होंने अपना बात कहा। इसके अलावा ये पूरी प्रक्रिया है। अब आते हैं थोड़ा सा इस पर मेन पॉइंट पे, चीज़ों पे आते हैं। अभी भी न्यूज़ में चल रहा है, आज भी न्यूज़पेपर में है, एवरी डे है। तो ये जो आपको संशोधन अधिनियम है दोस्तों, वो आपको 11 दिसंबर 2019 को संसद के द्वारा पारित कर दिया गया था और आपको ये जो है नागरिकता अधिनियम 1955 का ही क्या है, अमेंडमेंट है, यानी उसी में ही संशोधन किया गया है। तो ये आपके का एक बहुत इंपॉर्टेंट ये है आपको है। इसमें क्या है, इस विधेयक में क्या किया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इस विधेयक में आपको बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ध्यान रखिएगा, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये तीन देश से आए हुए धार्मिक अल्पसंख्यक, यानी यहाँ कौन-कौन से धार्मिक अल्पसंख्यक होंगे, तो क्या मुसलमान यहाँ के आपको धार्मिक, धार्मिक अल्पसंख्यक होंगे? नहीं, ठीक है। जैसे आपको बौद्ध हैं, जैन हैं, सिख हैं, ये जितने भी आपको माइनॉरिटीज में हैं, यहाँ पर जो दिया हुआ है, पारसी हैं, ईसाई हैं, ये सभी आपको जो कि आपको धार्मिक रूप से उत्पीड़न का शिकार हुए हैं, उनको आपको नागरिकता देने की बात की जा रही है। क्लियर? इससे पहले भारत की नागरिकता हासिल करने के लिए किसी भी व्यक्ति को कम से कम 11 साल तक भारत में रहना आपको जरूरी था। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के अंतर्गत इस नियम को आसान बनाया गया और इसको हासिल करने की अवधि 1 से 6 साल कर दिया गया। ठीक है, इसमें दो तीन आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उसी पर भी हम लोग आपको देखते हैं। ये वही है जो जो मैंने आपको बताया है कि इसको मार्च 2024 में किया गया। अब आपके दिमाग में प्रश्न आएगा कि सर ये काफ़ी पहले आ चुका था तो अभी क्यों इसको हुआ? तो बीच में दोस्तों कोरोना है ना, कोरोना काल था, उसके के कारण से काफ़ी चीज़ें विलंब हुई। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, नहीं तो ये बहुत पहले ही आपको कंप्लीट रूप से पास कर दिया जाता। इसका उद्देश्य वही है जो मैंने आपको बताया है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, आपको अफगानिस्तान से आए हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आपके क्वेश्चन में आस्क कर सकता है।
सहित विशिष्ट धार्मिक समुदाय के गैर दस्तावेज व्यक्तियों को नागरिकता प्रदान करना है। इन समुदायों को अपने घरेलू देशों में, मतलब उनका जो अपना घरेलू देश हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे अफगानिस्तान हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसका एक इंपॉर्टेंट उद्देश्य यही है कि जो व्यक्ति, है ना, भारत में एक सुरक्षित भविष्य प्रदान करने के लिए आपको एक कानूनी ढांचा प्रदान करेगा। इसके रोल आउट को स्थगित कर दिया गया था। अब आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट, कौन कौन इसके पात्र हैं? क्या सभी लोग पात्र हैं? नहीं, केवल इस तीन देश से आए हैं वही पात्र इसके होंगे। सेकंड पॉइंट क्या है? हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई ही इसके पात्र होंगे। 31 दिसंबर 2014 से पहले, ध्यान रखिएगा, 31 दिसंबर 2014 से पहले अगर वो आ गए होंगे, यहां पर रह रहे होंगे, तो उन्हीं को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा भारतीय मूल के व्यक्तियों को पंजीकरण के लिए, मतलब रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन करने से पहले सात साल तक भारत में समान रूप से निवासी होना चाहिए। जो भारतीय मूल के हैं, जो बाहर गए हैं, फिर आपको आप वापस आना चाहते हैं, तो वो नागरिकता आप देखिएगा कि समय समय जैसे आपको देखा होगा कि अदनान सामी, उन्होंने भारत की नागरिकता ली, तो उसमें कई सारे आपको और प्रपोजल होते हैं, बहुत सारे आपको किसी भी देश के लिए नागरिकता के लिए, लेकिन ये एक अलग विशिष्ट आपको इसलिए बनाया गया था क्योंकि आपको जो दूसरे देश है वो हो सकता है कभी भारत के अंग हो रहे हों, है ना, लेकिन आपको आज़ादी के समय भारत ना आ पाए हों, तो इसीलिए आपको यहाँ पर इन प्रपोजल्स को किया गया है कि जो आपको यहाँ पर रह रहे हैं। अब मुद्दा क्या है, हम लोग इस पर बात करेंगे कि विरोध क्यों हो रहा है, लेकिन पहले सभी पॉइंट्स को हम लोग जान लेते हैं। विरोध यहाँ पर आपको इसलिए भी किया जा रहा है कि सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा कौन-कौन सा आपको यहाँ पर प्रमाण पत्र देना होगा कि भाई मैं दिसंबर 2014 के पहले आया था, तो आपको यहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र, किराएदार जो आपको होता है टेनेंसी, पहचान पत्र का कोई भी कोई भी लाइसेंस, ठीक है, या फिर अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में सरकारी प्राधिकारी या स्कूल के द्वारा जारी आपको कोई भी एजुकेशन सर्टिफिकेट, या आपको किसी व्यक्ति की प्रवासन समय सीमा पात्रता को स्पष्ट करने के लिए भारत में प्रवेश की तारीख, अगर भारत में आप प्रवेश किए हैं तो कोई ना कोई आपके पास लेटर होगा, है ना, तो वो ये कोई भी आपको यहाँ पर दिखाइएगा तो आपको वो माना जाएगा कि हाँ आपने इसको दे दिया है, अब आप यहाँ पर नागरिकता ले सकते हैं। क्लियर। इसके अलावा thank you नहीं, अब थोड़ा सा आइए कि आखिर विरोध क्यों हो रहा है। सबसे बड़ा आपको यहाँ पर मुद्दा यही है कि इसका विरोध होने का सब, सबसे बड़ा चीज़ है कि आपने देखा होगा कि मुस्लिम वर्ग जो है आपको, और खासकर वही जो कुछ राजनीतिक पार्टियां वो विरोध कर रही है कि मुसलमान को यहाँ पर क्यों नहीं शामिल किया गया है, ना। इसके अलावा अगर धर्म से संबंधित अगर आप ये कर रहे हैं, भेदभाव कर रहे हैं, तो आप आर्टिकल 14 का भी क्या कर रहे हैं, उल्लंघन कर रहे हैं। ये भी चर्चा में आया था कि आर्टिकल 14 का उल्लंघन हो रहा है, आप मुसलमानों के साथ भेदभाव कर रहे हैं। और दूसरा चीज, अगर किसी के पास ये नहीं है तो क्या आप उसको भगा दीजिएगा, क्या आप देश के बाहर कर दीजिएगा, ये भी आपको यहाँ पर चीज़ों को दिया जा रहा है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ मुस्लिम वर्ग के लिए आपको सरकार के द्वारा कहा गया है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, ये तीन ऐसे देश हैं जहाँ पर मुसलमान बहुल प्रदेश है, यानी इस्लामिक स्टेट। तो वहाँ पर इस्लाम के ही लोगों को मैं क्यों आरक्षण दूँ या क्यों भारत की नागरिकता दूँ? आप तो यहाँ पर पहले से ही क्या है, बहुसंख्यक है। क्लियर? तो सबसे पहले सरकार ने आपको यहाँ पर यह बातें कही। दूसरी चीज ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि सरकार जो है यह भी यहाँ पर कही थी कि पाकिस्तान और बांग्लादेश कई भारत का अंग हुआ करता था, वहाँ से आज़ादी के समय कई लोग हो सकता है कि आपको उस तरफ चले गए हों, इस तरफ नहीं आ पाए हों। हालाँकि कई इनके विरोधी इस पर प्रश्न चिन्ह करते, तो फिर अफगानिस्तान के शरणार्थियों को क्यों लिए? अफगानिस्तान तो अंग नहीं था कभी, है ना। तो भारत सरकार के द्वारा यही कहा गया है कि इसीलिए हम लोगों ने उन लोगों को चुना है। इसके पीछे एक और रीजन आपको कहा गया है, जैसे आपने देखा होगा लगातार आप न्यूज़ में भी सुनते होंगे, आप बहुत जगहों पे सुनते होंगे कि हिंदू वर्ग जो है पाकिस्तान में काफ़ी उत्पीड़न का शिकार हो रहे हैं, उनके मंदिरों को तोड़ना समथिंग, इस तरह के बहुत चीज़ों चीज़ें हो रही है, ठीक है। इसीलिए इन सभी को यहाँ पर रखा गया है कि ताकि अगर जो लोग आकर भारत में अपने जीवन को सही तरीके से चलाना चाह रहे हैं वो आ जाए। सेकेंड पॉइंट अगर मैं कर रहा हूँ कि विरोध क्यों हो रहा है, तो एक और विरोध का जो सबसे बड़ा कारण ये है कि आपको खासकर नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया में जो कई सारे ऐसे लोग हैं जो कि इलीगल तरीके से प्रवेश करते हैं, तो उनके पास इतने सारे दस्तावेज होंगे नहीं, तो वहाँ पर भी उनको वो डर है कि आप मुझे ये कहकर भगा भी सकते हैं। तो इस कारण से देखिएगा कि जो मुस्लिम वर्ग है, मतलब स्पेशली कुछ राजनीतिक पार्टी, वही इसका आपको क्या कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं नॉर्मल तरीके से बात करूँ तो अभी जैसे कल भी स्टेटमेंट आया था, परसों भी कई सारे स्टेटमेंट्स आए, साफ साफ है कि यहाँ पर भारत में किसी भी मुसलमान को या किसी भी अन्य धर्म के लोगों को यहाँ पर कोई नुकसान नहीं हो रहा है, जस्ट इन लोगों को नागरिकता देने की बात की जा रही है। इसीलिए आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसमें कुछ कुछ जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके एग्जाम से रिलेटेड, वो सभी पॉइंट्स को मैंने यहाँ पर कवर आपको कर दिया है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से किस संशोधन के तहत किया गया है, कब यह पास किया गया है, रुका तो क्यों रुका था, है ना, किस समुदाय को दिया गया है, दस्तावेज क्या क्या है इसमें, ये सभी कुछ आपको यहाँ पर मैंने आपको पॉइंट आउट कर दिया है। विरोध हो रहा है तो क्यों विरोध हो रहा है, सबसे बड़ा चीज़ वही है आर्टिकल 14 का यहाँ पर क्यों चर्चा हो रहा है, अभी हम लोग इसको बहुत डिटेल्स में बात करेंगे। यहाँ पर बस ज़रूरत यह है कि आप कम से कम इस चीज़ को समझें, है ना, अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि आखिर ये जितने भी चीज़ें हैं, अगर आपको शॉर्ट क्वेश्चन आएगा तो आप अगर ये सभी पॉइंट्स डाल दीजिएगा तो आपका एक बहुत बेहतर आंसर भी हो जाएगा। क्लियर? तो ये दोस्तों आपको था CAA पर, और होप आप लोगों को काफ़ी जानकारी प्राप्त हो गई होगी, जो भी बेसिक जानकारी है CAA का। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.